Hello guys, welcome to new video. और आज है अपने साथ royal enfield classic 2024 model. और भाई इसका जो कि सबसे डिमांडिंग कलर है वो है स्टील्थ ब्लैक, तो वही है अपने साथ। और आज हम इसका करने वाला है एक राइड रिव्यू। तो भाई इसका वॉक अराउंड वीडियो, फीचर्स, सारे वीडियोज़ ऑलरेडी अपलोडेड है, लेकिन अगर आपको वो देखने हैं तो वो आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा। बाकी इस वीडियो में रहेगा इसका राइड रिव्यू कि भाई चलने में कैसा फील होता है। तो चलो बिना कोई देरी किए हुए जय श्री राम का नाम लेते हुए और स्टार्ट करते हैं इसका राइड रिव्यू। सो गाइज अपने बाइक को लेकर आ गए हैं हाईवे पे और डालते हैं इसका फर्स्ट गियर और चलते हैं और देखते हैं कि इसका भाई इनिशियल, मिड रेंज और टॉप एंड कैसा है। और ये लग गया 2 का गियर। और इधर थोड़ा सा भाई स्लो स्लो चलेंगे क्योंकि थोड़ा सा इधर भीड़ भाड़ रहता है, और थोड़ा आगे चल के भगा के देखेंगे कि कितना जा रही है। बट अभी भी भाई कम नहीं, देखो 2 के गियर में 60 पे आराम से पहुंच गई है। और ये रहा इसका तीसरा गियर। तो भाई टॉर्क इसका इतना अच्छा है कि इनिशियल में आपको दिक्कत होगा ही नहीं, मतलब ऐसा फील ही नहीं होगा कि पावर का कमी है। 350 सीसी का इंजन है भाई, 27 Nm का टॉर्क दे रखा है, और क्या चाहिए इस प्राइस रेंज के हिसाब से। royal enfield ब्रांड मिल रहा है आपको। और देखो भाई थोड़ा सा इसका मिड रेंज भी काफ़ी सही रहेगा आपको, लेकिन टॉप एंड में थोड़ा सा आपको कम ही फील होगा क्योंकि भाई मैंने इस बाइक को बहुत देर से चला रखा है और बहुत टाइम से यूज़ कर रहा हूँ। बुलेट भी है मेरे पास, तो टॉप एंड में भाई आपको पावर की कमी नहीं होगी, लेकिन स्पीड की कमी होगी। जैसा कि ऐसा नहीं लगेगा कि टॉर्क में कुछ कमी है, लेकिन आपको स्पीड में कमी होगा। जैसे कि फुल थ्रॉटल बाइक आपको आराम आराम से ही जाएगा एकदम।
भाई देखो royal enfield कितना भी मॉडर्न हो जाए लेकिन फील तो आता है भाई। मतलब आपको ऐसा नहीं लगेगा कि कोई रेट्रो बाइक छोड़ के आप मॉडर्न बाइक चला रहे हो, क्योंकि भाई देखो एकदम प्रॉपर फील आ रहा है। जो इसका स्टांस है पकड़ने का भाई, राइडिंग स्टांस है, वो एकदम प्रॉपर आपको फील देगा। ऐसा लगेगा कि हाँ भाई royal enfield पे हो, मतलब जो एक रॉ नेचर है इसका वो प्रॉपर आपको मिलेगा। बाकी इसका टॉप एंड भी सही है, मतलब न्यू वाला इंजन है जो इसका जे सीरीज वाला, तो वो भी काफ़ी सही है। जैसे कि पुराना वाला अलग था जो, तो उसका अलग इंजन था, थोड़ा सा वाइब्रेशन उसमें ज़्यादा था, इसमें थोड़ा वाइब्रेशन कम है। तो वाइब्रेशन तो ना ही है समझो तो भाई, मतलब 100 के अबव जाएगा उसके बाद आपको थोड़ा सा वाइब्रेशन फील होगा। बाकी आप इसका टॉप एंड भी अच्छा है और पहले से तो काफ़ी अच्छा है। जैसे कि बुलेट अभी भी मैं चलाता हूँ तो 100 के ऊपर जाते हैं कुछ ज़्यादा ही वाइब्रेशन करने लगता है और इंजन का पावर लगता है कि थोड़ा सा कम हो रहा है, लेकिन इसमें आपको प्रॉपर मिलता है ऐसा फील कि हाँ भाई है royal enfield में कुछ तो बदलाव हुआ है पहले के लेकर और अभी। तो भाई इसका मीटर भी काफ़ी सही वर्क कर रहा है, मतलब जितना स्पीड दिखा रहा है उतना चल रहा है, ऐसा है। ऐसा नहीं कि मतलब चल रहे हैं 30 पे और दिखा रहा है 70। ऐसे भी कुछ मार्केट में बाइक है जिसको स्पीड एरर बताया गया है, लेकिन इसका मीटर वर्क कर रहा है भाई, जेन्युइन वर्क कर रहा है। बाकी आपको कैसा लगता है ये बाइक कमेंट में बताना। मेरे को तो काफ़ी सही लगा, मतलब इसको राइड करने पे भी, लॉन्ग राइड पे भी आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। पिलियन के लिए थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होगा, लेकिन राइडर के लिए आपको काफ़ी कंफर्टेबल सीट मिलने वाला है इसमें। मतलब काफ़ी कंफर्टेबली आप राइड करोगे। जब कि मैं अभी भी राइड कर रहा हूँ तो इस चीज़ को फील कर पा रहा हूँ कि लॉन्ग राइड पे भी ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। देखो भाई अभी 100 तो जा रही है बाइक आराम से, बाकी इसके ऊपर ले जाना मेरे को सही नहीं लगता है। मतलब royal enfield के क्यों ना भले बाइब्रे का ब्रेकिंग दे रखा है, लेकिन भाई इस रोड पे खास करके मेरे को नहीं ले जाना सही लगता है, क्योंकि इस रोड पे एक्सीडेंट के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो क्या ही मतलब है भाई, 120 मैक्सिमम जाएगी भाई ये, उसके ऊपर ले जाना कोई बहादुरी का काम है नहीं। बाकी 160 का तो स्पीड ही दे रखा है। बाकी हैंडलिंग वैंडलिंग काफ़ी सही है इसका। तो I hope आपको इस वीडियो में समझ में आ गया होगा कि कैसी है ये बाइक। तो मेरे को तो काफ़ी सही लगा। इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।
I want to reach 1 million. So please, subscribe. Okay, thank you.